STN चैनल के खास मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। हम हर रोज़ एक नई शख्सियत से आपको रूबरू कराते हैं। आज इसी श्रृंखला में हमारे साथ अभिभाषक परिषद के अध्यक्ष श्री मनोज पुरी जी हैं। मनोज पुरी जी से जानेंगे अदालत के बारे में और साथ ही वकीलों की जो जनकल्याण योजनाएँ हैं उनके बारे में भी हम इनसे जानेंगे। आइए बात करते हैं हम मनोज पुरी साहब से। मनोज जी, आज आप अपने जीवन परिचय के बारे में बताएँ। आपने, आपकी शिक्षा कहाँ से हुई और आपने किन सामाजिक संगठनों में भी काम किया, उसके बाद वकालत का पे, पेशा किस रूप में आपने पकड़ा?
देखो, हमारे पिताजी केतून के पास जाखोड़ा गाँव है, वहाँ से आठवीं क्लास में पढ़ते थे तब कोटा आ गए थे।
जी।
और कोटा में पाटन पोल में ही हम लोग पैदा हुए हैं। वहीं पर हमारी शिक्षा विक्षा आर्य समाज आर्य विद्यालय था एक, उसमें प्रारंभिक शिक्षा हुई। उसके बाद सूरजपोल में सेकेंडरी तक पढ़े, फिर मल्टीपर्पज़ में पढ़े।
जी।
उसके बाद फिर गवर्नमेंट कॉलेज से हमने लॉ वगैरह करी और एलएलबी करने के बाद फिर वकील बन गए। इस बीच में 16 साल की, की उम्र में दसवीं पास करने के बाद एक बार मैं जा रहा था जेके लोन हॉस्पिटल के पास से, तो वहाँ भर्ती दफ्तर है मिलिट्री का, वहाँ लिख रहा था, बोर्ड लगा हुआ था, join the Indian Navy and see the world.
जी जी। जी।
मेरे दिमाग में वो छोटा बच्चा था उस टाइम में कि कर गया यार अपन को इसमें जाना चाहिए। तो मैं एक बार उसमें भर्ती होने के लिए मैंने कोशिश करी, तो एक बार मेरा वेट कम पड़ गया शुरू में, 48 किलो वेट मांगा था उस टाइम, बच्चा था सोलह, तो छियालीस किलो निकला।
जी।
फिर उसके बाद में छः महीने बाद दोबारा गया, फिर हम 100 लोग उसमें कंपटीशन में बैठे थे और हम 4 लोग सेलेक्ट होकर के यहाँ से मैं I N S Mandvi Goa और ट्रेनिंग सेंटर पर भी मैं 2-3 महीने तक करीब वहाँ रह के आया।
जी। जी।
लेकिन क्योंकि मैं शुरू से शुद्ध शाकाहारी आदमी हूँ और वहाँ पर खाने में मछली वगैरह ये मतलब एक मंगलवार के दिन रोटी मिलती थी, बाकी पूरे 7 दिन आपको मछली चावल और ये खाने पड़ेंगे। तो उस वजह से मैं फिर वहाँ से वापस परमिशन लेकर के वहाँ से वापस आया।
जी।
फिर मैंने यहाँ से वकालत शुरू करी और वकालत करते करते बीच में हमने बजरंग दल का काम किया शुरू में।
जी।
लोग विद्यार्थी परिषद में करते हैं, लेकिन हमने विद्यार्थी रहते हुए विद्यार्थी परिषद में काम नहीं करके और बजरंग दल में काम किया।
जी।
जब बजरंग दल की यहाँ कोटा में स्थापना नहीं थी, उसके पहले ही हमने बजरंग दल बना लिया था। जब देश में बजरंग दल नाम की चीज़ नहीं थी, उस समय मैंने बजरंग दल बना लिया था।
जी।
तो बजरंग दल के बाद फिर हमसे बाद में कुछ संघ के अधिकारियों ने कहा, मदन जी दिलावर आए थे अटरू से, तो कि यार अपन को इनको संगठन का प्रमुख बनाना है, तो हमने इनको मदन जी दिलावर को जिला प्रमुख बनाया बजरंग दल का।
जी। जी।
उस टाइम हमने इनका संपर्क कराया सब जगह और बजरंग दल में काम करते करते बाद में नेवासी में वो कुछ शहर में सांप्रदायिक वो हो गए विवाद वगैरह।
जी जी।
और सत्यासी अट्ठासी के करीब एक बार शहाबुद्दीन नाम एक सांसद था, उसने लॉन्ग मार्च का कॉल दिया था कि हम जाकर के राम जन्मभूमि पे नमाज पढ़ेंगे।
जी।
तो उस टाइम बजरंग दल ने चौकियाँ स्थापित की थी, उस टाइम भी हम अयोध्या गए।
जी।
नब्बे में कार सेवा हुई तो उस समय भी हम यहाँ से कोटा से अयोध्या गए थे। तो पंद्रह दिन तक सुल्तानपुर जेल में रहे। गोपीनाथ जी बाहर को हमारे साथ गए थे, ये लोग तो गिरफ्तार हो गए थे लखनऊ स्टेशन पर, लेकिन हम लोग पैदल और ऐसे करते करते दस दस किलोमीटर चलते थे, बीस किलोमीटर चलते थे, फिर रात को वापस लौटते थे।
जी।
बड़ी मुश्किल से एक बार हमें पकड़ लिया पुलिस ने, हमने देखा थाने में जाके बिठा दिया, कोई गिरफ्तारी गिरफ्तारी दिखाई नहीं।
जी।
तो घंटे डेढ़ घंटे हम बैठे रहे, फिर हमने कहा यार कोई नहीं देख रहा, चलो उठ के चल जाओ। हम चल गए वहाँ से उठ के। उसके बाद फिर बीस पच्चीस किलोमीटर गए, फिर एक जगह गोंडा के वहाँ पे हमारे को पकड़ लिया, फिर बस में बिठा करके सुल्तानपुर जेल ले गए। पंद्रह दिन हम वहाँ रहे। जेल में रहने के बाद फिर वहाँ से छूट करके और जो अब तीस अक्टूबर के दिन कार सेवा हुई थी, उस समय हम वहाँ रहे।
जी।
दो नवंबर को कार सेवा हुई, हमारे सामने गोलियाँ चली, खून के उसमें नालियों में पानी की जगह खून बहने लग गया था। लोगों को कट्टे से बांध बांध करके सरयू नदी में डुबो दिया। और उसमें कोई पीएससी वाले नहीं थे, उसमें मुलायम सिंह जी की सरकार के टाइम पे जो किराए के लिए हुए गुंडे थे, पुलिस के वेश में उन्होंने गोलियां चलाई थी। अब बानवे में जब कार सेवा हुई उस समय भी हम, हम वहाँ गए, दस दिन तक अयोध्या में रहे। हम सबसे पहले जत्थे में कोटा से गए थे। और उसके बाद जब वो ढांचा ढसड़ने के बाद हम जब कोटा वापस आए तो उस टाइम यहाँ कोई यहाँ राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और उसको बर्खास्त कर दिया गया, संघ पर प्रतिबंध लगा। तेरह चौदह दिन तक उस टाइम भी हम संघ में प्रतिबंध लगा तो कोटा में सेंट्रल जेल में रहे।
जी।
और इस प्रकार से जीवन चलता रहा। फिर बाद में वकालत करते करते हमने कहा यार अब बाहर तो बहुत हो गया। फिर हमने हिंदू जागरण मंच की हमें जिम्मेदारी दे दी।
जी।
हिंदू जागरण मंच में मैंने काफ़ी अच्छी तरह से काम किया, लगभग पाँच छः हज़ार लोगों का संगठन बनाया। और एक पहला संगठन हिंदू जागरण मंच था कोटा में, पूरे देश में, जिसने ग्यारह सौ इक्यावन लोगों को दशहरे के दिन मीडिया के सामने मंच लगा करके बढ़ा और ग्यारह सौ इक्यावन लोगों को शस्त्र धारण करा, तलवारें भेंट करी और उसकी पूजा करवाई। ऐसा आज तक इस देश में और किसी ने नहीं किया।
जी।
फिर नब्बे में ये उसके बाद हम वकालत में आ गए, तो वकालत में फिर मेरे 2010 में पहली बार मैंने सोचा यार चलो अपन बाहर के फील्ड में बहुत काम किया, अब जिस फील्ड में अपन जिससे अपन कमा के खा रहे हैं, जिससे अपना परिवार चल रहा है, उसके बारे में थोड़ा सोचें।
जी जी।
तो फिर मैंने 2010 में पहली बार वहाँ पे सेक्रेटरी का चुनाव लड़ा अदालत में, और सेक्रेटरी बना तो मैं एक बार ये कुनाड़ी रहने लग गया था उस टाइम 2008 में मैंने पाटन पोल से शिफ्ट करके कुनाड़ी मकान ले लिया था।
जी।
मेरे आगे आगे ही हमारे एक वकील साथी जा रहा था नयापुरा में, उस टाइम एक ही पुलिया थी चंबल पुलिया पे, तो उसमें एक ट्रक से एक वकील का एक्सीडेंट हुआ और उसका हाथ यहाँ पूरा यहाँ से कट गया।
जी।
और उस टाइम बार एसोसिएशन में वेलफेयर की कोई ऐसी व्यवस्था नहीं थी, मरने पर भी पच्चीस हज़ार रुपये बार एसोसिएशन के लोग इकट्ठा करके देते थे और घायल वायल के लिए तो कोई मतलब ऐसी कोई समुचित व्यवस्था नहीं थी। हमने उस टाइम विचार किया और मैंने सौ रुपये का एक वकालतनामा शुरू किया और उसमें मरने पर वकील को एक लाख रुपए स्टार्ट किए, घायल पर पच्चीस हज़ार रुपये दिए। इस प्रकार से थोड़ी एक व्यवस्था हमने करी। बाद में धीरे धीरे मेरे बाद आने वाले लोगों ने भी उसमें सुधार किया।
जी।
2013 में मैं दोबारा वहाँ पे अध्यक्ष बना तो 2013 में हमने उसको वकील वकालतनामे को दो सौ रुपये का किया और मरने वाले वकील के लिए दो सौ दो लाख रुपए की व्यवस्था, घायलों को इलाज की व्यवस्था, दस हज़ार रुपये किसी का हाथ वगैरह फ्रैक्चर हो जाए, आँख का ऑपरेशन कराना हो, बीमार हो जाए, इस प्रकार से धीरे धीरे ये, ऐसा नहीं है कि मैंने किया, मेरे बाद आने वाले जो अध्यक्ष थे उन्होंने भी उस व्यवस्था को धीरे धीरे बढ़ाया।
मनोज जी, अभिभाषक परिषद कोटा, इसमें कितने सदस्य हैं इस वक्त?
अभी वर्तमान में बार काउंसिल ऑफ राजस्थान से रजिस्टर्ड चौंतीस सौ से ऊपर लोग हमारी बार एसोसिएशन कोटा के सदस्य हैं और लगभग 2000 से ऊपर वकील रेगुलर प्रैक्टिस में है।
जी।
और अभी भी हमारे यहाँ पे 2000 लोगों ने वोटिंग का इस जो चुनाव हुआ था अभी जनवरी में, दिसंबर में, उसमें 2000 से ऊपर लोगों ने मतदान किया है। और इस टाइम लगातार नए बच्चे बहुत ज़्यादा आ रहे हैं।
मनोज जी, आप कितनी बार आपने अभिभाषक परिषद का अध्यक्ष पद संभाला और वकीलों के लिए क्या लोक कल्याण कार्य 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 किए आपने?
देखो, मैं 2013 में अध्यक्ष रहा, 2018 में रहा और अभी 2024 में फिर हूँ।
जी।
तीन बार मैं बार एसोसिएशन कोटा का अध्यक्ष रहा हूँ, एक बार सेक्रेटरी रहा। और ये एक सहयोग मानो या वकीलों का मेरे ऊपर विश्वास मानो कि मैं एकमात्र ऐसा व्यक्ति हूँ जो तीन बार कोटा बार एसोसिएशन का अध्यक्ष बना हूँ। वरना हमारे यहाँ एक बार से दूसरी बार किसी को बनने नहीं देते। दो बार बनने वाले भी हम तीन या चार लोग थे, बाकी उसके बाद तीन बार बनने वाला। तो इसीलिए मैं अपनी जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा समझता हूँ। नए बच्चों को 2018 में पहली बार कोटा बार एसोसिएशन है जिसने पूरे देश में स्थायी फंड की व्यवस्था की थी। कोई बच्चा नया वकालत में आता है तो हमने पंद्रह सौ रुपये प्रति माह उसको देने की व्यवस्था की एक साल तक।
यानी जो नया वकील आता है तो उसको साल भर तक,
साल भर तक हमने पंद्रह सौ रुपये प्रति माह उसको देने की व्यवस्था की थी, ताकि कम से कम वो आ रहा है तो उसको पेट्रोल खर्चा वगैरह कम थोड़ी उसको राहत मिले, घर वालों से उसको पेट्रोल के पैसे, अदालत में दिन में लंच के टाइम चाय वगैरह के पैसे ये नहीं मांगने पड़े, ये सोच करके हमने।
जी। जी।
और उसका थोड़ा कॉन्फिडेंस भी बन जाता साल भर में, तो विश्वास जागृत हो जाता है, तो इस पेशे में वो जुड़ा रहता है फिर, तो इसलिए हमने व्यवस्था करी। उसके बाद अभी कोई बुजुर्ग वकील है हमारे यहाँ, वो बीमार हो जाते हैं। अब बुजुर्ग अब जिसको चालीस पचास साल वकालत करते करते हो गए तो हमेशा हाथ पैर चलते नहीं हैं, तो कम से कम उनकी दवा वगैरह की व्यवस्था हो जाए तो छः हज़ार रुपये साल के हमने उनकी दवा के लिए व्यवस्था की थी।
बिल्कुल।
अभी मैंने इसको बढ़ा करके दस हज़ार रुपये साल की की है। कोई बीमार हो जाता है तो किसी का हाथ वगैरह फ्रैक्चर हो गया, साधारण बीमारी में दस हज़ार रुपये देते हैं, आँख का ऑपरेशन में दस हज़ार रुपये देते हैं, किसी के कोई पैरालिसिस अटैक वगैरह का इस प्रकार का थोड़ा बड़ी होगी तो पच्चीस हज़ार रुपये देते हैं, किसी को हार्ट अटैक आ गया तो पचास हज़ार रुपये देते हैं, और किसी की डेथ हो गई तो चाहे वो एक ही दिन का बार का सदस्य हो, अभी वर्तमान में हम उसको चार लाख रुपये उसके परिवार को पे करते हैं। अब क्योंकि सरकार तो वकीलों के लिए कुछ करती नहीं है और अचानक से कोई वकील चला जाता है तो उसके परिवार के लिए एक बहुत बड़ा संकट हो जाता है। तो कम से कम चार लाख रुपए उसको हम यहाँ से देते हैं तो उसके परिवार को साल भर तक एक खर्चा पानी उसका चल जाए और एक संभलने का मौका उसके बच्चों को और परिवार को मिल जाए, ये सोच करके ही हमने किया है।
मनोज जी, देश में शायद पहला पहला बार एसोसिएशन होगा जो इस तरह की वकीलों के लिए कल्याणकारी योजनाएँ आप अपने स्तर पे करते हो।
हाँ, मेरे ख्याल से किसी भी बार एसोसिएशन में चार लाख रुपए कोई बार एसोसिएशन अपने सदस्यों को देती हो मरने के बाद उसके परिवार को, ऐसा कुछ भी नहीं है। और अब हमने रिटायरमेंट का भी चालू कर दिया, जिसने 45 साल की वकालत पूरी कर ली है और वो बार काउंसिल ऑफ राजस्थान से रिटायरमेंट लिया हुआ है और हमारे यहाँ उस रिटायरमेंट के सर्टिफिकेट को रख दें तो हम उसको यहाँ से वो जो मरने पे दे, दे जाने वाले पैसे हैं चार लाख रुपए उसको जिंदा रहते भी देते हैं। अभी हमने मैंने अभी पंद्रह दिन पहले ही एक वकील साहब को दिए हैं तो चार लाख रुपए उनको रिटायरमेंट भी दिए हैं, साढ़े छः लाख रुपए, छः सात लाख रुपए उनको वहाँ से मिल गए बार काउंसिल से। तो एक बुढ़ापे में आर्थिक संबल मिल जाए तो कम से कम आज की ज़्यादा आप जानते हो ये अर्थ प्रधान युग है, परिवार वाले भी दस पंद्रह लाख रुपए उसके बाद रहते हैं बुजुर्ग के पास, तो बच्चे भी उसकी देखभाल उस हिसाब से कर लेते हैं। आवासीय कॉलोनी की भी हमने करी 2010 में जब मैं था उसी टाइम कॉलोनी स्वीकृत करवाई थी, और 2018 में तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार के होते हुए भी हमने इतना बड़ा आंदोलन खड़ा किया था वसुंधरा राजे की सरकार में कि सरकार जाते जाते उन्होंने 50 करोड़ से ऊपर की राशि जो ब्याज पेनल्टी की हमारे ऊपर यूआईटी ने लगाई थी उसको माफ़ किया और 840 वकील 920 वकीलों को नगर विकास न्यास कोटा से रानपुर आवासीय योजना में प्लॉट मिले, उनकी रजिस्ट्रियाँ हो गई, उनके पट्टे सब कुछ काम कंप्लीट हो गया। और उस 2018 के पहले बैंक वाले वकीलों को लोन नहीं देते थे, फाइल ही रिजेक्ट कर देते थे। लेकिन 2018 में जब मैं अध्यक्ष था मैंने बैंकों के शिविर लगवाए अदालत में और ऐसे वकीलों को भी लोन दिया जिन्होंने कभी ज़िंदगी में इनकम टैक्स आईटीआर भरा ही नहीं, सर्टिफिकेट भी नहीं था जिनका एक साल का भी, उनको भी बैंकों ने लोन दिए हैं। और ये देखो आप सबसे बड़ी बात, 920 में से जितने वकीलों ने लोन लिए उनमें से आज तक एक भी वकील डिफॉल्टर नहीं हुआ। तो ये बैंकों की और उनकी जो थी कि वकील पैसा नहीं चुकाते, वो भी गलत धारणा साबित हुई है। सबसे बढ़िया तरीके से वकील अपने लोन चुका रहे हैं।
मनोज जी, चालीस साल पहले जो न्यायालय का जो परिसर था वो आ, मतलब वकीलों के हिसाब से सुनियोजित था। आज वकीलों की संख्या बढ़ गई तो ये परिसर छोटा पड़ रहा है, तो इसकी क्या आपने सरकार से मांग की कि नया परिसर इसका सुदृढ़ीकरण किया जाना चाहिए?
देखो, परिसर तो छोटा पड़ रहा है इस बात की तो कोई इसमें तो कोई संदेह नहीं है। और परिसर में आमूलचूल व्यवस्थाएं भी सरकार की तरफ से नहीं है। वहाँ बरसात आती है जरा सी उसमें नावें चल जाए ऐसा पानी भर जाता है। वकील लोग टीन शेड के नीचे वकील बैठते हैं। मैंने जब जब भी मैं बनाऊँ तो जहाँ जहाँ वकील लोग बैठते हैं और उनके टीन शेड नहीं है वहाँ टीन शेड की व्यवस्थाएँ करवाई है, लाइट के नए कनेक्शन भी लिए हैं। और अभी पिछली सरकार पिछले में ये एक बड़ा एक हॉल भी बनाया है, उससे काफ़ी कुछ टीन शेड की जो व्यवस्था थी उससे छुटकारा मिला लोगों को, टीन टप्पर से छुटकारा मिली, कम से कम एक पक्की छत मिली है। लेकिन कोटा में इस टाइम पैंसठ से ऊपर अदालतें हैं और वो अदालतें किराए के भवन में चल रही है आधी ज़्यादा। फैमिली कोर्ट की तीन तीन बिल्डिंगें वहाँ लाखों रुपए किराया दे रहे हैं। इधर से अब वाणिज्य न्यायालय वो किराए में चल रहा है, रेंट ट्रिब्यूनल किराए में चल रहा है, एम की कोर्ट किराए में चल रही है, एन आई एक्ट की कोर्ट किराए में चल रही है। और किराए में चले सरकार का पैसा ही नहीं जा रहा। पक्षकारों को और वकीलों को आधा आधा किलोमीटर एक एक किलोमीटर भाग भाग के जाना पड़ता है। कभी इस अदालत में जा रहा है, कभी उस अदालत में जा रहा है, इतना मतलब परेशान होना पड़ रहा है। और हमने सरकार से मांग की। उसके बाद पिछली बार जब मैं 2018 में अध्यक्ष था तो ये जो दरबार का पेट्रोल पंप है जेडीबी के पास वाला, इसके पीछे हमारे को ज़मीन अलॉट भी हो गई थी और उसका नक्शा वक्रा सब अप्रूव हो गया था, टेक्निकल बजट भी पास हो गया था।
जी।
लेकिन बता दें कि कोई फौज ने आपत्ति कर दी, सात मंजिल बिल्डिंग बनानी थी तो, तो अब हमने रखा है उसमें मशवरा कि भाई सात मंजिल नहीं तो आप चार मंजिल बना लो, थोड़ी जगह और ले लो।
जी।
उसके अलावा हमारे स्कूल बैंक इससे अदालत से अड़ी हुई एक सेंट जॉन स्कूल है जहाँ हमारी पार्किंग है, तो वो भी एक बहुत अच्छी ज़मीन है और अदालत से बिल्कुल लगवाएँ।
जी।
हमने कहा इसको एक्वायर कर लो तो यहाँ पे इस अदालत को बना दो। लेकिन क्या होता है कि हमारे के राजनेताओं की इच्छा शक्ति बहुत कमज़ोर है। बारह झालावाड़ जैसी जगह पर भी मिनी सचिवालय बन गए, लेकिन कोटा में मिनी सचिवालय न तो बना और न किसी नेता ने सोचा। यहाँ तो बस केवल बातें हैं, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। अभी हमने फिर बात की हमारे सांसद महोदय से, मैंने कहा भाई साहब यहाँ मिनी सचिवालय की व्यवस्था कर लो या कोई ना कोई जगह, तो उन्होंने कहा है कि भाई इसको जगह को एक्वायर कराने के बारे में अभी मैंने कुछ दिन पहले पढ़ा कि ये जेल कोटा से बाहर शिफ्ट होएगी, सभी जगह जहाँ भी जेलें जेलें शहर के अंदर आ गई है वहाँ शिफ्ट होएगी।
जी।
तो हमारे ये भी मांग है कि भाई जेल परिसर को मिनी सचिवालय बना लें, एक जगह सारी व्यवस्थाएं हो जाए तो बहुत अच्छा रहे, तो इससे जनता को राहत मिलेगी।
बिल्कुल सर।
इसमें वकीलों का कोई स्वार्थ नहीं है, लेकिन कम से कम पक्षकार आए तो उसको बैठने की छायादार व्यवस्था मिले, आए तो उसके लिए टॉयलेट की व्यवस्था हो, गवाह आए तो उनके बैठने की व्यवस्था हो, वकील नए आते तो उनके लिए बैठने की व्यवस्था हो। तो अब जाकर के कुछ न्याय, जिस प्रकार से पब्लिक न्याय इस टाइम एक न्यायपालिका ही तो है जिससे लोगों को आशा रह गई है, उसकी अगर व्यवस्था को ढंग से नहीं करेंगे तो लोगों का न्याय प्रक्रिया से विश्वास उठेगा।
मनोज जी, जो गरीब लोग आते हैं, जो कोर्ट की फीस भी जमा नहीं करा पाते, आपकी तरफ से कोई पहल की गई है कि, कि उनके लिए बिना पैसों में वकील को खड़ा किया जाए?
देखो, आजकल क्या है कि सरकार की तरफ से विधिक सहायता समिति बनाई हुई है।
जी।
अगर किसी के पास वकील नहीं है, पैसा नहीं है, तो वहाँ एप्लीकेशन लगाते हैं और सरकार उसकी तरफ से निःशुल्क रूप से वकील उपलब्ध करवाती है।
जी।
इसके अलावा हमने बार एसोसिएशन की तरफ से भी कह रखा है कि भाई किसी के पास बहुत निर्धन है, उसके पास अपना केस लड़ने के पैसे नहीं है, तो बार एसोसिएशन कोटा उसको निःशुल्क वकील उपलब्ध कराने के लिए तैयार है। जिसको भी परेशानी है, आपके चैनल के माध्यम से भी मैं ये आह्वान लोगों से कह रहा हूँ कि अगर यदि किसी को परेशानी है, वकील करने के पैसे नहीं है, तो आप हमारे पास आएँ, हम आपको निःशुल्क आपकी पैरवी की व्यवस्था करेंगे। उस कोई पैसा कोई वकील आपसे नहीं लेगा।
मनोज जी, आपकी जो लाइब्रेरी है वो उसमें क्या व्यवस्थाएं हैं जो नए आने वाले वकीलों के लिए?
तो कोटा की जो बार एसोसिएशन की लाइब्रेरी है, काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी है और एक बढ़िया बड़ा हॉल भी है, उसमें एसी वगैरह सब लगे हुए हैं, बैठ कर पढ़ने की व्यवस्था भी है और काफ़ी अच्छा किताबों का संग्रह भी है। अभी हमने ए I R वालों से बात की है तो उसका थोड़ा काम चल रहा है, इस वजह से पिछले दो चार महीने से लाइब्रेरी थोड़ी डिस्टर्ब हुई हुई है, लेकिन उससे डिजिटल लाइब्रेरी बन जाएगी और उससे कोई सा भी कानून ढूंढने में किसी वकील को परेशानी नहीं होगी। कानून ढूंढेगा ही नहीं, पढ़ेगा भी सही, देखेगा भी सही और उसकी कॉपी भी हाथों हाथ हार्ड कॉपी वहाँ से प्राप्त कर लेगा। तो एक बार वो काम दो तीन महीने में, दो महीने करीब में पूरा होने वाला है, तो उसके बाद कोटा की लाइब्रेरी मुझे लगता है राजस्थान में सबसे एक नंबर की लाइब्रेरी बनने वाली है।
जी। ये राजस्थान हाई कोर्ट बेंच की जो कोटा की हाई कोर्ट बेंच की मांग लगातार उठ रही है और काफ़ी वर्षों से, क्या मसला है, क्यों नहीं हल हो पा रहा है?
हाई कोर्ट बेंच की मांग को के बारे में मेरा ये कहना है कि हाई कोर्ट बेंच की मांग अगर हम कर रहे हैं ना, तो उसके साथ हमारी राजनीतिक शक्ति भी, इच्छा शक्ति भी होनी चाहिए इस क्षेत्र की। जब भी बार एसोसिएशन में मैं अध्यक्ष बना या मेरे पहले 2009 में एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ, 2009 में हमने तीन चार महीने तक आंदोलन किया था, हमारे ऊपर भी केस लगे थे, उसमें हमारे सांसद हैं जो लोकसभा अध्यक्ष माननीय ओम बिरला जी, उन पर भी केस लगे थे, चंद्रकांता मेघवाल और और भी एमएलए थे, उन पर भी केस लगे थे। लेकिन उसके बाद जब जब भी सरकारें आती है, वो कोटा में हाई कोर्ट की बेंच की स्थापना हो, ऐसी इच्छा शक्ति कोटा के राजनेताओं ने नहीं दिखाई आज तक। हमने तो आंदोलन किए हैं 2013 में मैंने चार महीने तक ऐसा आंदोलन किया कि कोटा की अदालतें बंद होकर के यहाँ का ज्यूरिडिक्शन ही रामगंज में शिफ्ट हो गया था, इतना ज़बरदस्त आंदोलन किया था। और उस आंदोलन का प्रभाव ये हुआ कि राजस्थान की सरकार ने एक कमेटी बनाई थी संभाग स्तर की, और उसमें कहा था ये बीकानेर, अजमेर, कोटा और उदयपुर, इन चारों संभागों को मिला करके बैठ करके और इनकी इनका वो देखेंगे कि भाई कहाँ सूटेबल है और कहाँ ज़्यादा आवश्यकता है, और उस हिसाब से हाई कोर्ट बेंच की स्थापना जहाँ भी करनी होगी सबको विश्वास में लेकर करेंगे। लेकिन बार एसोसिएशन आंदोलन करती है एक साल, दूसरे साल दूसरा देश बनता है, तीसरे साल तीसरा देश बनता है। हर आदमी की काम करने की शैली अलग अलग होती है, हर आदमी का काम करने की ताकत, उसकी इच्छा शक्ति सब अलग अलग होती है। तो मेरे बाद आने वाले जो होते हैं वो हो सकता है आंदोलन को नहीं करते, फिर उसके बाद उसको कुछ छेड़ते नहीं है, मामले को ठंडे बस्ते में डाल देते हैं। तो आपके यहाँ तो अपन तो जानते हो हिंदुस्तान की राजनीतिक व्यवस्था कैसी है। यहाँ जब तक राजनीतिक वालों को ये नहीं लगे कि इससे मेरे को खतरा है, तब तक वो उस मांग पे ध्यान देते ही नहीं है। तो इसी कारण से हाई कोर्ट की बेंच कोटा में स्थापित नहीं हो रही है, वरना हाई कोर्ट की बेंच की मांग के लिए कोटा सबसे ज़्यादा सूटेबल है। कोटा की रेल कनेक्टिविटी, सड़क कनेक्टिविटी बढ़िया है। कोटा का जो क्षेत्र है आदिवासियों का घिरा हुआ है, बारह के जो आगे क्षेत्र है आगे उधर झालावाड़ के हैं, जो वो शाहबाद है, इकलेरा है, मनोहर थाना है, इतने इतने दूर चार चार सौ किलोमीटर दूर से लोगों को आना पड़ रहा है और वहाँ से जयपुर जाना पड़ता है, इतना खर्चा करना पड़ता है, लोग समझते नहीं हैं। तो उसके लिए अगर कोटा में हाई कोर्ट की बेंच बनेगी, यहाँ का काम जो है हमारा जयपुर हाई कोर्ट में पचास परसेंट काम कोटा का है, कोटा संभाग का। तो इसलिए मेरा तो यही है कि भाई हाई कोर्ट की बेंच बनना चाहिए और हमारे सांसद महोदय को, हमारे विधायकों को, इन सबको इसमें प्रयास करके और इसको लाने के लिए सरकार पर दबाव बनाना चाहिए।
मनोज जी, अभिभाषक परिषद रचनात्मक कार्य जैसे सांस्कृतिक खेल गोष्ठियाँ कराती रहती है, तो इसका मकसद क्या रहता है?
देखो क्या है, वकील की जो जीवन शैली है ना, बहुत एक बहुत बिजी सी जीवन शैली है। दिन भर वकील अदालत में रहता है दस से पाँच तक, उसके बाद घर पहुंचता है, थोड़ी देर बाद आठ बजे से ऑफिस में बैठता है, सात बजे से ऑफिस में बैठता है, रात की ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक दूसरे दिन की तैयारी करता है। तो ऐसी जीवन शैली में से एक मतलब एक डेली रूटीन हो गया वो, उसकी लाइफ में कोई बदलाव ही नहीं है। वो परिवार से भी कट जाता है, परिवार वाले भी वकील से परेशान रहते हैं, कहीं जाते नहीं है, आते नहीं है, बाजार नहीं ले जाते, बच्चों के साथ नहीं घूमते। तो इसलिए वकीलों का भी थोड़ा मनोरंजन हो और उसका दिमाग थोड़ा फ्रेश हो। इसके अलावा खेल से जुड़ने से ही होता है कि शरीर स्वस्थ रहेगा। जब शरीर स्वस्थ रहेगा तो मन मस्तिष्क स्वस्थ रहेगा और स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। तो जिसका दिमाग ठीक रहेगा वही हर क्षेत्र में काम करेगा ठीक। वो वकालत के क्षेत्र में भी काम ठीक करेगा, वो समाज के क्षेत्र में भी काम ठीक करेगा, वो देश की तरक्की के लिए भी काम ठीक करेगा। अब बीमार आदमी, बीमार शरीर क्या काम करेगा? इसलिए हम ये खेल वगैरह को उनको बढ़ावा देते हैं। अभी हमारे अभी हमारी आज ही प्रतियोगिताएं शुरू हुई है, अठारह टीमें हैं, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, अंता, दिगोद, केशोराय, पाटन, सब जगह से टीमें आई है। और उन अठारह टीमों में अब देखो आप एक एक टीम में पंद्रह पंद्रह खिलाड़ी होते हैं, कितने लोग क्रिकेट के साथ जुड़े हैं। इसके अलावा टेबल टेनिस, बैडमिंटन, शतरंज, कैरम और इस बार तो महिलाओं की भी दो टीमें क्रिकेट की प्रतियोगिता में भाग ले रही है। तो इतना अच्छा कार्यक्रम अब सात से लगा के अठारह तक चलेगा। इसमें कुछ बाहर के लोग भी आते हैं, जो हमारे जनप्रतिनिधि हैं उनको भी हम कार्यक्रमों में बुलाते हैं। तो इससे एक माहौल बनता है सकारात्मक और लोगों को काम करने की प्रेरणा भी मिलती है, शरीर को स्वस्थ रखने की भी प्रेरणा मिलती है।
मनोज जी, जाते जाते हाड़ौती की जनता को न्याय के बारे में और आपकी तरफ से जो सुविधाएँ उसके बारे में क्या संदेश देना चाहेंगे?
मेरा जनता से यही है कि जब भी हमारे जनप्रतिनिधि हमारे बीच में आते हैं, केवल माला पहनाने के अलावा हमारा जो कर्तव्य है कि हम उनको उनके कर्तव्य याद दिलाएँ कि आप हमारे प्रतिनिधि हो, हमारे पास वोट मांगने आए हो तो राजस्थान की हाई कोर्ट की बेंच की स्थापना कोटा में होनी चाहिए। इस बात का प्रेशर हम अपने राजनेताओं के ऊपर बढ़ाएँ, क्योंकि उदयपुर में तो बढ़ाते हैं, वहाँ के नेता एक मिनट में रोड पे आ जाते हैं। इसलिए हमारे नेता भी हमारे साथ सड़कों पर आए और सरकार के ऊपर दबाव बनाए कि भाई हाई कोर्ट की बेंच की स्थापना अगर राजस्थान में कहीं होगी तो कोटा में होगी। और इसके अलावा जो हमारे यहाँ की अदालतें हैं उनके लिए अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध हो, अच्छी जगह उपलब्ध हो, लोगों के लिए टॉयलेट की व्यवस्था हो, बैठने की व्यवस्था हो, पीने के पानी की व्यवस्था हो, वकीलों के बैठने की व्यवस्था हो और अदालतें एक ही जगह पर चले ताकि किसी को इधर उधर बिना बात नहीं घूमना पड़े और सरकार का पैसा भी बचे। तो इस फील्ड में जनप्रतिनिधि काम करें और जनप्रतिनिधि जब काम करेंगे जब जनता उनके ऊपर दबाव बना के रखेगी। अगर जनता उनके सामने केवल जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगा करके और उनको माला पहना के वाई वाई करती रहेगी, अपनी परेशानियाँ नहीं बताएगी, तो निश्चित रूप से मानो बिना रोए तो माँ भी दूध नहीं पिलाती है। इसी तरह से जनप्रतिनिधि भी कुछ सुनेंगे नहीं। आप लोग उनको प्रेशराइज करो, उनको बताओ अपनी आवश्यकताएं ताकि वो आपकी मांग पूरी करे और आपको जनता को सुविधाएं मिल सके और जिस लिए हमने जनप्रतिनिधि को चुना है वो उद्देश्य भी पूरा हो सके।
मनोज जी, एक प्रश्न और मेरे मन में आया, कुछ दिन दो चार दिन से चल रहा है ये उप पंजीयन जो द्वितीय कार्यालय ये यूआईटी में शिफ्ट हो गया, वकील आंदोलन आंदोलन कर रहे हैं, कारण क्या है ये?
देखो क्या है कि पिछले ये दिसंबर के पहले राजस्थान में कांग्रेस की सरकार थी और इस सरकार ने भ्रष्टाचार के अलावा कुछ किया नहीं। तो ठेके पर दे दो किसी भी चीज़ को, सर रजिस्ट्रार कार्यालय में सरकार के कर्मचारी लगे हुए हैं, उसके बावजूद भी उन्होंने एक कंपनी से, प्राइवेट कंपनी से अनुबंध किया और रजिस्ट्री के काम को ठेके पे दे दिया। अब वो कर्मचारी क्या करेंगे? बेरोजगारी देश में इतनी बढ़ रही है और आप, आप हर चीज़ को ठेके पे देते जा रहे हो, कर्मचारियों की नई भर्ती हो नहीं रही और फिर लोग चुनाव के टाइम पे नारे लगाते हो हम इतने लोगों को नौकरी देंगे, आप नौकरियाँ खत्म कर रहे हो। तो उन्होंने क्या किया कि एक कंपनी से अनुबंध करके रजिस्ट्रार कार्यालय जो नयापुरा में चलता है पुराने इतने वर्षों से, जहाँ वकील भी आते हैं, पक्षकार भी आते हैं, रजिस्टर कराने वाले भी आते हैं, लीज लीज डाइडर वो लिखने वाले वहाँ पे हैं, सब वहाँ पे हैं। उसके बाद भी आपने उसको उठा करके इसलिए कि वकील इसमें इंटरफेयर नहीं करें, कुछ लोगों की दलाली चले, कुछ लोगों की भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी में कोई बाधा उत्पन्न नहीं हो, इसलिए वकीलों से दूर ले जा करके उसको सीएडी में एक दो तीन कमरे का कार्यालय लेकर के वहाँ उसको चालू करने की कोशिश कर रहे हैं। अब उसमें पचास हज़ार रुपये महीने में किराया भी लिया है, जबकि रजिस्ट्रार कार्यालय में अभी हाल ही में दो करोड़ रुपए लगा के नई बिल्डिंग बनी है।
मैं देख के आया भी दो दिन पहले, पूरी बिल्डिंग खाली पड़ी हुई है, कमरों के ताले भी नहीं खुले, फर्स्ट क्लास बिल्डिंग बनाई है, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे है, उसके बाद भी आप उसको बिल्डिंग वहाँ उठा करके दो कमरे ले रहे हो किराए पे, पचास हज़ार रुपये में सरकार के चुनाव लगाने की कोशिश कर रहे हो। ये कौन सा तरीका है? और उससे जनता को परेशानी और होने वाली है, भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलने वाला है, क्योंकि मोदी जी की और राजस्थान की सरकार की भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की नीति है। इसलिए हमारा तो सरकार से ये निवेदन है, अभी हमने कलेक्टर साहब से भी कहा, डीआईजी स्टाम्प से भी कहा कि भाई पिछली सरकार ने जो किया जो किया, आप उसको ख़त्म करो, भ्रष्टाचार करके कुछ रास्ते निकाले उन्होंने कमाई के तो उसको ख़त्म करो, और रजिस्ट्रार कार्यालय जहाँ चल रहा है उसको वापस यही करो। हमने आंदोलन इस बारे में छेड़ दिया है, प्रशासन को चेतावनी दी है और हमने कहा है कि आप दो पाँच दिन में इसको वापस जहाँ का जहाँ नयापुरा में जो आपके पास बिल्डिंग भी है, जगह भी है, कर्मचारी भी है, स्टाफ भी है और सारी सुविधाएं वहीं पर ही है, उसे वापस वहीं शुरू करो। नहीं करोगे तो आप एक बड़े आंदोलन को न्योता दे रहे हो। हम जाएंगे यूआईटी कार्यालय पे, ताम तमूरे उखाड़ करके फेंक देंगे, हमने कह दिया, पहले भी चेतावनी दी है।
ये थे हमारे साथ अभिभाषक परिषद के अध्यक्ष मनोज पुरी जी। इन्होंने न्याय व्यवस्था से संबंधित कई जानकारी आपको दी। आप हमारे स्टूडियो में पधारे, बहुत बहुत।
आपने बुलाया, बहुत धन्यवाद, धन्यवाद सब।